हालो एवरीवन, वेलकम टो एपिक बॉंग कीचेन, आज हम बनाएंगे दुर्गा पुजा स्पेशाल बेंगोली ब्रेकफास्ट कोलकाता स्वीट सॉप यानी की हलवाई जैसा हिंका काचोडी और अलु की सबजी, जिसे हम बेंगोली में हिंगेर कोचोडी और अलु तरकरी इतना टेस्टी बनता है हम लोग जब भी इंडिया जाते हैं स्वीट सॉफ से जोडूर मंगवाते हैं एक्जाक्ली ओइसा ही हिंका काचोडी और अलु का सबजी आज में आपका साथ शेयर करूंगी तो चलिए देरकिस बात की शुरू करे अगर मेरा रेसिपी सबको आच् सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि नहाए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और फ्री में वीडियो देखने को मिले सबसे पहले हम काचोडी का लिए डो बनाएंगे माइदा ओल प्रफॉस फ्लावर वान एंड हब कप लेड़े हूं साथ में गेव काटा विट फ्लावर टू टेबिल स्पून गेव काटा लिया हाप टी स्पून नमक सॉल्ट वन टेबिल स्पून ओयल आप चाओ तो मेल्टेट घी ले सकते हो जी से अच्छा से मिक्स करना है तेल घी जो भी आप ले रहे हो कचोरी का लिए थोड़ा ज्यादा चाहिए होता है इससे कचोरी हस्ता बंगता है कि अधर मैंने हाप कप गुनगुना पानी लिया है फ्लूकवाम वाटर थोड़ा थोड़ा पटके हमें पानी डालना है पहले नीट कर लेते हैं उसका बात में बताती हूं हमें कितना पानी लागा वाई मिस्टेट अगर आप ज्यादा पानी डाल दोगे तो फिर आपको थ आठा मिक्स किया है मैं हमेशा पूरी कचोरी में थोड़ा सा आठा मिक्स करती हूं इससे क्या होता है लॉंग टाइम तब सौफ्ट रहेगा क्योंकि माईदा का पूरी कचोरी लॉंग टाइम तब सफ्ट नहीं रहता है माईदा राबड़ी होता है इसलिए आप चाहो तो स सब्सक्राइब चाहिए तो उसी ही सबसे थोड़ा करें पानी डाले देखिए डोरेडी होगया है एस बना है इसमें थोड़ा सा तेल हमें टानना है त्राके ड्राइब ना हो जाया इसलिए मैदा आच्छा से नीट करना है पाच मिनिट मैंने अच्छा से नीट किया है आप जितना अच्छा से नीट करोगे काचोरी उतना खास्ता और क्लापी बनेदा आप चाहो तो लिला कपड़ा यानि की वेक्ट क्लॉथ से भी आप कवर करके रख सकते हैं इसी तरह हम प्रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं हाप कप पानी लिया था माइदा गुनने का लिए अभी वान टेबिल स्पून जैसा पानी इसमें है इतना पानी हमें नहीं लागा अभी हम काचोरी का लिए फिलिंग बनेंगे काचोरी का फिलिंग का लिए हमस्तु चाहिए है साट्टु यह व्य शार नहीं है का सथ्टु नहीं मिला है लोकल स्टोर में मील जाता है। अगर नहीं मिला तो आप रोस्टेट चाना ले साकते हो करें देखें कि यह यह होता है यह इसे आप मिक्सी में ग्राइंड करके पाउडर बना सकते हुं यह दोनों किस्ट शेयं हैं सब्सक्राइब बना लिया है और फिल्डालिया यानि कि चिक्पीस रोस्टेड इतना ही डिफारेंस है 6 टेबिल स्पून सट्टू लिया अपी इसमें जाएगा 1.5 टेश्पून नमक सॉल्ट सॉल्ट अपना टेस्ट का उनुसर आप एड़ करें 1.4 टेश्पून सुगार चीनी 1.5 टेश्पून भाजा मसाला राय रोस्टेट ग्राउंड स्पाइस 1.5 टेबिल स्पून ऐसा फरीटा हिंग इसमें हिंग थोड़ा ज्यादा जाएगा क्योंकि हिंग का कचोरी है इसे लिए 1.5 टेबिल स्पून ओयल वीसर अच्छा से हमें मीक्स करना है बेंगोली में छोला च्छातु बोलते हैं फिलिंग का डो भी हमें सेमी सॉप्टी चाहि मैं लागा है जब तक बाइंड नहीं होता है तब तक हमें ठोड़ा ठोला करके पानी आड करना है यह दिखिए इसी तरह बाइंड होना चाहिए तो आम एंगला बिलिंग रेडी हो गया है इसे भी रागते थे यह भी रेडी हो गया अब हम आलू का सब्जी बनेंगे इसमें अलू का स्कीन पॉटेटो लिया है आबाउट फूर हंड़ेड ग्रम्स आलू मैंने विज स्कीन मेडियाम क्यूब्स में कट कर लिया और अच्छा से धोल लिया आज जो अलू का सब्जी में बना रहे है इसमें अलू का स्कीन पिल्ड अप नहीं किया जाता है स्कीन का साथ ही सब्जी बनता है इससे टेस्ट अच्छा आता है और इधर मैंने टू टेबी स्पून सफेद बटना लिया है योलो स्प्लिट ओफरनाइट सोप करके रख दि चिली पेस्ट अब मैं इसमें आट कर रहे हैं 1-2 तीश्पून हल्दी टार्मरी पाउडर बेरी लिटल काष्पीडी रेट चिली पाउडर वान फोग्या पाउडर यानि कि क्यूमिन पाउडर और करियंडर पाउडर आट नहीं कर रहे हैं क्यूंकि आलू का सब्ची में भ आज का अलू का सब्जी में टमाटार नहीं ढाला जाता है और रेट चिली पाउडर भी बहुत ही कम ढाला जाता है क्योंकि ग्रेवी का कलर एकदम डेड नहीं होता है इसलिए ज्यादा इंग्रेडियांस नहीं चाहिए होता है आज का जो अलू का सब्जी भी मन रही है इसमे में आड़ कर रहे हूं 1-2 टेबिल स्पून मास्टाड वायल तिल गरम हो गया अभी इसमें आड़ कर रहे हूं 1 ड्राइ रेड छिली लाल सुखी मिर्च 1-2 टीस्पून पाच फोरोन 1 फोर्थ टीस्पून हिंग ऐसा फडिटर में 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 मीरियम लोपी अभी यह जो मसाला पेस्ट बनाई हमने डाल देते हैं और थोड़ा सा पानी आट करते हैं मसाला हमें तेन सेकेंड का लिए सटे करना है अभी इसमें आलो एट कर रहे हूं अगर आपको आज का रेसीपी अच्छा लागे तो प्लीज लाइकन श्यार करें अब उन पीस्पूल सॉल्ट एड़ कर रहे हूं सॉल्ट अपका पेस्ट का अनुसर एड़ करें मीडियम लो फ्लेम पे हमें रीट रहके दो मिनिट करना है दो मिनिट हो गया है अभी इसमें एड़ कर रहे हूं गुबला हुआ माटर वाइल योलो स्लिप्स वान पोट टीस्पून ब्लैक सॉल्ट कला निमक हाफ टीस्पून चाट मसाला प्लेम सॉल्ट अपना हिसाब से आप एड़ करें क्योंकि चाट मसाला सॉल्टी होता है और हमने ब्लैक सॉल्ट भी एड़ किया है हाफ टीस्पून कसूरी मेथी ड्राइफ फेनोग्रीक लीव्स इसे हमें अच्छा से मिक्स करना है बॉयल मटर आप बात में भी एड़ कर सकते हो आलू बॉयल होने का बात भी आप एड़ कर सकते हो टूकि हमने एक ही वेसल दिया है आलू का साथ ही अच्छा से पूख हो जाएगा अभी फ्लेम मीडियम टू है कट नीस पूशाणे पूख कर देते है आप हमें इसमें मैं अट कर रहे हूं होत वाटर एक कप होत वाटर एड़ कर मpas ध toi रोंग टेंपरचर वांडर भी एड कर सकते हो लेकिन हट अपाट गर्णा करने सफ को चाहिए ऑप में एड कर रही हूं दो ग्रीज चिली मैं स्लिट नहीं किया होल ग्रीन चीली आट कर रही हूं तो कि हम बात में भाजा मसाला भी आट करेंगे स्पाइसी हो जाएगा इसलिए और हमें चाहिए रजगुल्ला का सुगर सिराप मैं एक्जाक्लिक कोलकाता हलुआई जैसा सुईट शॉप जैसा बना रही हूं और उलो कि आट कर सकते हों किस्टी थोड़ा मीठा होता है तो मैं one teaspoon लिया है उनली कि हमारा घर में सब्ची में ज्यादा मेठा पसंद नहीं किया जाता है इसलिए मैंने जस्ट one teaspoon सुगा सिराप लिया रसगुल्ली के सुगा सिराप आट कर देते हैं आपको कितना ग्रेवी चाहिए लेकिन ये अलुका सवची में जयादा निइए है थीख होते है ग्रेवी होता है लेकिन बहुत कम होता है अभी फ्लेम मेर्डियं ही पर कर देदे हैं और 5-6 मिनिट कुप करना है लिट पुरा कफर नहीं करना है थोड़ा गया प्राटम ना यह ज़गा यहाँ अदरुवास ज आलू तूमूख गो गया अलु का स्किन भी निकलना शुरू हो गया ढ़ी ग्रेवी में थोड़ा थिकनेस लाने के लिए ठाका ने हैं धुआ प्यजतक की णलीनि अट्लना है अर्टेवी मैं अटाव में दआलना है अग्रवी में फ्लेमि अभी विंड़ोगниц इसे ग्रेवी में थिकनेस आता है और सबची भी बहुत ही टेस्टी बनता है ग्रेवी देखें इतना ही consistency होना चाहिए इसे ज्यादा रिडियूस नहीं करना है थोड़ा ग्रेवी राता है एकदम ड्राइबी नहीं करना है अभी मैं इसमें आट कर रहे हूं वान टीस्पुन भाजा मसाला ड्राइब रोस्टेट ग्राउंड स्पाइस पाच पोरोन और भाजा मसाला का लिंक मैंने इस वीडियो का एंड पे दे आप प्लीस चेक कर लिजे अभी हमें स्विच ओफ करना है फ्लेम भाजा मसाला एट करने का बाद कूक नहीं करना है फिर कालर चेंज हो जाएगा डार ब्राउन कालर हो जाएगा ग्रेवी का और क्यूके रोस्टेट मसाला है अब कूक करने से ग्रेवी काड़वा हो करना है अभी मेडियाम साइज का बॉल्स बना लेती हूँ जितना क्वांटिटी का माइदा ओल परपस फ्लावर और गेहुका आटा वीड फ्लावर लिया है उसी हिसाब से टेन पीसेस कचोरी में बना रही हूँ बॉल्स रेडी होके अभी हम इसे घीला कपड़ा से राख के राख देंगे तकी ड्राइए ना हो जळाए ज़ितना पीसेस का बना है इसी तरह बना लिवत है तो भास के ये तेन पीसेस हम प्लावड हूँ बना है सब कर लेंगे बना लिया है लिया गंग करने का लिए राख दिया है थोड़ा ज़्यादा तेल चाहिए काचोरी फ्राइ करने का लिए लार्ज एमोंट में और इसमें में ओन टेविल स्पुन घी भी आट किया है और फ्लेम हम मीडियाम पे राग देते तेल गरम करने का लिए तब तक हम काचोरी बेल देंगे एक बाटी में थोड़ा सा तेल लेना है बेलने कर लिए अभी हमें सेंटर में एक एक फिलिंग का बॉल रखना है सितरा ठीक है अब चाहों तो इसे थोड़ा सा और प्रेस कर दीजे और देखिए ऐसे सील करना है अब चाहों तो एक स्टाड़ निकल सकते हों जिर ने रहीं है इसा निकल रहा है अगर थीम निक जाएगा तो राइ करते व데ा क्थायर के अगर इसे होता है तो एफिर शे फिल्टर कर लीज़्ें दो-सी में तरेन और प्रेंग करों कि यह दिखिए और एक मैं आपको देखाती हूँ कैसा करना है आप चाहो तो इसी तरह काटोरी का शेफ बोल का शेफ बाना सकते हूँ इसी तरह और इसमें एक पिलिंग का पॉल्ट ताकना है और इसे इसी तरह घुमाते जाना है अपने आप सील होते जाएगा दिखिए और इसी तरह बना सकते हूँ बैल के भी बना सकते हूँ जैसे आपको कॉमफड़ और हो गया है बाकी बोल्स में भी मैं फिलिंग भर लेती हूँ ने देखिए फिलिंग भर के-काच़री कर यह बॉल्स रेड़ी हो गया है लेकिन हमें उन बाई यान पाल्स लेना है और बेलना इसे थारे कोभर करके रख देंगे ताके ड्राइना हो जाए थोड़ा से तिर लागा लेते जो साइड में सिल्क जो साइड फील्ड घ्या है उसी साइड से हमैं रोल प करना है हालका हाँ से हमें प्रेस करना है ताके फिलिंग निकाल ना जाए और सेंटर एज़ेस में सेम थीकनिस आना चाहिए इसलिए रोलिंग पिन सेंटर में राखे और इसी तरह करें देखिए काचोरी ज्यादा पतला नहीं होता है वह थीक होता है एक काचोरी हो गया बेल लिया और इसे भी हम फ्लेट में रखेंगे और गिला कप्टा से हम कवर कर देंगे ताकि यह भी ड्राइना हो जाए इसी तरह में चार पाच काचोरी बेल लेती हो फिर हम फ्राइ करेंगे अच पी कचारी मैंने बेल लिया है पाकी में बात में बेल के फ्राइ करूरूँगी तो चले अब ही फ्राइ कर लेती तेल गड़न करने क्लिए फ्लेम मीडियाम पे राखा था अब już Cathedral जादा गड़न चाहिए काचोरी फ्राइक एक हिख करके काचोरी में डालना थेरकर चैर प्रेस हलका हस से एकदम हलका हस से बैक साइट से हमें प्रेस करना है और गुमाना भी है ऐसे तरह यह देखिए आप ऐसा करोगे तो अच्छा से फूलेगा फ्लाफी नेस आएगा इसमें यह देखिए स्लाइट गोल्डेन आने तक हमें फ्राई करना है लेकिन फ्रेम आप मेडियम टू हाई पी रखे अगर तेल ज्यादा गरम नहीं होगा तो काचोरी का अंदर तेल चला जाएगा यह देखिए एक साइट स्लाइटली गोल्डेन हो गया अधर साइट भी ऐसा ही होगा फिर हम न कर लेती हुँ फिर हम टीश आउट करेंगे आई होप आज का रेसीपी आपको अच्छा लागा संदेश का रेसीपी में किसी अर दिन शेयर करूंगी आज वीडियो लेंदी हो जाएगा इसलिए मैंने शेयर नहीं किया है थेंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो सी यू निक्स